नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर। मैं हूं Nitesh. दोस्तों, इस चैनल पर मैं आपको समय समय पर कैरियर गाइडलाइन भी देता रहता हूं, वैकेंसी भी बताता हूं और साथ साथ में कैरियर गाइडलाइन भी आपके लिए यहाँ मौजूद रहती है, आपके लिए यहाँ उपलब्ध रहती है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे ही कोर्स के बारे में जिसको करने के बाद 100% जॉब की गारंटी भी रहती है और आप चाहें तो अच्छा खासा अपना बिजनेस भी खड़ा कर सकते हैं। ये कोर्स मेरे उन भाई बहनों के लिए जिन्होंने 12th पास कर लिया है, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि 12th पास करने के बाद हम क्या करें, खास करके वो भाई बहन जो साइंस साइड से होते हैं। तो इस कोर्स के बारे में पूरा डिटेल आपको वीडियो में बता रहा हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो आज का जो वीडियो है वो टोटली पूरी तरीके से बेस है किस पर, रेडियोलॉजी या रेडियोग्राफी पर। इसका जो कोर्स होता है उसे हम रेडियोग्राफर का कोर्स भी कहते हैं या radiology course भी कहते हैं और काफ़ी जगह अलग अलग नामों से इसे जाना जा सकता है। अब इस वीडियो में मैं आपको कोर्स की पूरी डिटेल बताऊंगा, कोर्स की फीस के बारे में बताऊंगा, कोर्स करने के बाद आपको जॉब कैसे मिल सकता है और कोर्स करने के बाद आप कितना अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं, यानी कि आप इस कोर्स को करने के बाद कैसे अर्निंग कर सकते हैं, यानी कि ये कोर्स अच्छा खासा money making course भी है, आप इसको करने के बाद पैसा भी कमा सकते हैं, आप चाहें तो जॉब भी कर सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं इस कोर्स के वो फीचर्स जो आपके लिए जानना जरूरी है। सबसे पहले तो बात आती है किसी भी कोर्स में एडमिशन लेने के लिए उसकी एलिजिबिलिटी की, उसकी योग्यता की। तो सबसे पहले योग्यता की बात करें तो 12th अगर आपने पास किया हुआ है साइंस स्ट्रीम से, साइंस स्ट्रीम से इन द सेंस यदि आपने साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ये तीनों आपके पास थे या बायोलॉजी से आपने 12th पास किया हुआ है तो आप इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। अब बात यह आती है कि बाकी जो लोग हैं जिन्होंने साइंस से नहीं किया हुआ वो ये कोर्स कर सकते हैं क्या? भाई उनके लिए ये कोर्स नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, जो लोग 12th में हैं या जिन्होंने एग्जाम दिया हुआ है, जिनका रिजल्ट आने वाला है, क्या वो एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल वो एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन एडमिशन उनका तभी कंप्लीट माना जाएगा जब उनके पास 12th पास होने के लिए डिग्री होगी, 12th पास का सर्टिफिकेट उनके पास होगा या 12th पास की मार्कशीट उनके पास अवेलेबल होगी। अब हर बंदा जो बायोलॉजी से 12th पास है वो इसमें एडमिशन नहीं ले सकता। इसके लिए 55% मिनिमम आपको चाहिए होते हैं और कैटेगरी को छूट भी होती है, लेकिन 55% का जो एक क्राइटेरिया है वो इस तरीके से है कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी जो अच्छी यूनिवर्सिटी हैं, जो अच्छे इंस्टीट्यूट हैं, उनमें 55% आवश्यक है 12वीं में साइंस बायोलॉजी वालों को। लेकिन काफ़ी सारे ऐसे भाई बहन हैं जिन्होंने साइंस बायोलॉजी से कर तो लिया 12th, लेकिन उनके परसेंटेज काफ़ी कम रह जाते हैं, तो वो भी कोर्स कर सकते हैं। इसके लिए काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी हैं जो इस तरीके के कोर्स करवाती हैं, यानी कि रेडियोलॉजी का या रेडियोग्राफर का कोर्स करवाती हैं, तो वो वहाँ कम परसेंटेज से भी कर सकते हैं। अब बात आती है इसके एडमिशन की। तो एडमिशन यार इसमें जो क्लियर है वो तो ये होता है कि इसमें एक कंपटीशन एग्जाम होता है, उसके थ्रू एडमिशन होता है, लेकिन अलग-अलग यूनिवर्सिटी में, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग तरीके से एडमिशन प्रोसेस है। तो काफ़ी जगह ऐसा प्रोसेस है कि वो बिना एग्जाम लिए, बिना किसी कंपटीशन के एडमिशन दे देते हैं और ये कोर्स कंप्लीट करवा देते हैं।
अब बात आती है कि कोर्स का ड्यूरेशन क्या है, radiography course ड्यूरेशन आखिर में कितना है और क्या है। तो बात करें radiography course ड्यूरेशन की या radiography course टाइम पीरियड की, तो इसमें चार तरीके के कोर्स आप कर सकते हैं जो अवेलेबल है फिलहाल। पहला होता है आपका सर्टिफिकेट कोर्स, इसमें आप एक साल के लिए एडमिशन लेते हैं, ये एक साल में होता है। दूसरा है आपका डिप्लोमा कोर्स, ये आपका दो साल का होता है, दो साल के लिए इसमें एडमिशन होता है। तीसरा होता है बीएससी डिग्री, है ना, यानी कि बीएससी इन रेडियोग्राफी या रेडियोलॉजी, तो ये आपका तीन साल का है। और अगर आप इससे अब आगे जाना चाहें, आगे चलना चाहें, तो मेरे भाई आप इसमें एमएससी इन रेडियोग्राफी या एमएससी इन radiology course भी कर सकते हैं। तो ये हुआ आपका कोर्स का ड्यूरेशन। अब बात कर लेते हैं कि आपको अगर कोर्स करना है तो आप कहाँ से कर सकते हैं। तो देखिए काफ़ी सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, है ना, और इनसे आप कर सकते हैं। अब आप मान लीजिए दिल्ली से हैं और दिल्ली में रहने वाले हैं और दिल्ली से ही करना चाहते हैं, या आप कहीं के भी हैं और दिल्ली से कोर्स करना चाहते हैं, तो एम्स दिल्ली में ये कोर्स अवेलेबल है, ठीक है। इसके अलावा यदि आप मान लीजिए कर्नाटका से हैं तो वेल्लोर से आप कर सकते हैं, वेल्लोर में सीएमसी इंस्टीट्यूट है जो ये कोर्स करवाता है। इसके अलावा अगर आप मुंबई से हैं तो आप केएमसी से ये कोर्स कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चेन्नई से हैं तो एमएमसी से ये कोर्स कर सकते हैं। अब बात आती है उत्तर प्रदेश के मेरे भाई बहनों के लिए, तो अगर वो चाहें तो वो केजीएमयू से ये कोर्स कर सकते हैं। ये चार पांच इंस्टीट्यूट हैं जो काफ़ी अच्छे हैं, मैंने आपको बताए, तो यहाँ से आप ये कोर्स कर सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि इस कोर्स को करने के बाद आपकी जो पोस्टिंग है, आपकी जो जॉब है, उसका प्रोफाइल क्या रहेगा, आपका पदनाम क्या रहेगा। तो देखिए काफ़ी सारे राज्यों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। सारे जो नाम है इसके पदनाम मैंने सारे इकट्ठे किए हैं पोस्ट के नाम, हो सकता है कुछ रह गए हों, किसी और राज्य में कुछ और नाम से जाना जाता हो। तो आपको अगर इसके अलावा नॉलेज है तो आप कमेंट में बताएं, कमेंट में उसको बता सकते हैं ताकि औरों को पता लग जाए। तो जो सबसे पॉपुलर है वो है आपका radiology technician, यानी कि radiology technician आपकी पोस्ट हो सकती है और ये कोर्स भी अलग से हो सकता है, आप चाहें तो इस कोर्स को भी कर सकते हैं। दूसरा है आपका रेडियोलॉजी हेल्पर या रेडियोलॉजी सहायक। तीसरा है आपका रेडियोलॉजी टेक्नोलॉजिस्ट। तो ये टेक्नोलॉजिस्ट वाला कोर्स है, इसका मतलब क्या है कि अब आने वाले टाइम में जो मेडिकल एजुकेशन है धीरे धीरे टेक्निक से जुड़ रही है। धीरे धीरे हो सकता है कि एमबीबीएस जो डॉक्टर्स हैं उनका भी एक स्कोप इस तरह से हो जाए कि यहाँ जो एमबीबीएस है उसके साथ साथ टेक्निक भी जुड़ जाए, धीरे धीरे जैसा कि जुड़ती जा रही है। तो radiology टेक्नोलॉजिस्ट का भी एक कोर्स अलग से होता है। रेडियोग्राफर भी इसको कहीं कहते हैं तो कहीं इसको रेडियोलॉजी नर्स भी कहते हैं, ठीक है, कहीं इसको अल्ट्रासाउंड टेक्नीशियन भी कहते हैं। अब अल्ट्रासाउंड का कोर्स भी रेडियोग्राफी या रेडियोलॉजी में ही आता है, क्यों आता है मैं आपको बताऊंगा। फिर है आपके डायग्नोस्टिक मेडिकल सोनोग्राफर, ठीक है, ये भी इसी में आता है। और एमआरआई टेक्नीशियन और साथ साथ सीटी स्कैन टेक्नोलॉजिस्ट, ये इस तरीके के विभिन्न पदनाम हैं।
इन्हीं नामों के आधार पर इस कोर्स का नाम भी कई जगह अलग-अलग हो सकता है, तो कंफ्यूजन अपने को नहीं रहना चाहिए। आप इनमें से किसी भी कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। अब बात आती है कि क्या वास्तव में इसका स्कोप है। देखिए, वर्तमान में कोरोना बीमारी फैली हुई है, आने वाले टाइम में या इससे पहले हम देखें तो कोई ना कोई बीमारी हमेशा से चली आ रही है। तो बिना रेडियोग्राफर के, बिना रेडियोग्राफी के, बिना रेडियोलॉजिस्ट के या बिना रेडियोलॉजी के किसी भी रोग के बारे में डायग्नोस नहीं कर सकते। अब आप चाहे एमआरआई कराने जाएं, चाहे आप सीटी स्कैन कराने जाएं, चाहे आप एक्सरे कराने जाएं, रेडियोलॉजिस्ट ही या रेडियोग्राफर ही आपका जो है ये सब ट्रीटमेंट डायग्नोस करता है। ट्रीटमेंट का पार्ट नहीं है ये, डायग्नोस का पार्ट है, क्योंकि बिना डायग्नोस के ट्रीटमेंट नहीं हो सकता। तो आपका डायग्नोस करने के लिए या तो आपको एक्सरे कराना पड़ेगा, या आपको सीटी स्कैन करानी पड़ेगी, या आपको डायग्नोस कराने के लिए आपको एमआरआई करानी पड़ेगी। तो ये तीनों काम ही रेडियोग्राफर के या रेडियोलॉजिस्ट के होते हैं, ठीक है। और ये एक ऐसी पोस्ट है, छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा अस्पताल, इसमें इसकी पोस्ट होती है। सरकारी और गवर्नमेंट सभी अस्पतालों में इसकी पोस्ट होती है। आप चाहें तो यहाँ जॉब कर सकते हैं, सरकारी में और गवर्नमेंट में दोनों में टाइम टू टाइम जगह निकलती है। और रेडियोग्राफी या रेडियोलॉजिस्ट की स्थिति तो ऐसी है कि वर्तमान में आप किसी भी स्टेट में पोस्ट की संख्या देख लीजिए, इसको करने वाले काफ़ी कम मिलेंगे। करने वाले इन द सेंस ऐसे लोग बहुत हैं जिन्होंने डिग्री ले रखी है, लेकिन वो जब जॉब के लिए एग्जाम होता है तो या तो वो मेरिट में पिछड़ जाते हैं या फिर वो उस एग्जाम को क्लियर नहीं कर पाते, तो वो उनको जॉब नहीं लगता। ऐसे लोगों के लिए मैं कभी वीडियो नहीं बनाता जो पढ़ना नहीं चाहते और कुछ करना नहीं चाहते। कुछ करने के लिए आपको पढ़ना भी पड़ेगा, मेहनत भी करनी पड़ेगी। तो इसलिए वैकेंसियों की संख्या हमेशा इसमें अच्छी खासी रहती है और इसमें वैकेंसी पाने वालों की संख्या कम होती है, यानी कि योग्य लोगों की संख्या कम होती है, ठीक है। तो आप इसको चाहें तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जॉब कर सकते हैं या गवर्नमेंट क्षेत्र में भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा विभिन्न प्रकार के डायग्नोस्टिक सेंटर काफ़ी सारे आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। प्राइवेट लैब जिसको कहते हैं, ऐसे बहुत सारे डायग्नोस्टिक सेंटर हैं जहां सभी में इसकी जरूरत पड़ती है, आप वहां भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा भी अगर आप मान लीजिए जॉब नहीं करना चाहें तो भाई मेरे आप अपना डायग्नोस्टिक सेंटर खुद का संचालित कर सकते हैं, खोल सकते हैं। उसके लिए आप लाइसेंस ले लें, पैसा अगर आपके पास है तो अपनी मशीनें लगाकर आप अपना डायग्नोस्टिक सेंटर खोल सकते हैं और बहुत सारे लोगों को रोजगार भी दे सकते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए आपको मेडिकल क्षेत्र में जाना ही नहीं है, आपको इलाज में इन्वॉल्व होना ही नहीं है, आपको ट्रीटमेंट में या डायग्नोस में इन्वॉल्व होना ही नहीं है, तो फिर आप ऐसे कॉलेजेस में, मेडिकल कॉलेजेस या फिर पैरामेडिकल कॉलेजेस में इस कोर्स के स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं। तो रेडियोग्राफी करने के बाद आपको टीचिंग जॉब के ऑप्शन भी खुल जाते हैं, लेकिन पैरामेडिकल या मेडिकल कॉलेजेस में या फिर ऐसे सेंटर, ऐसे इंस्टीट्यूट जहां इस तरह के कोर्स कराए जाते हैं, वहां आप टीचिंग भी कर सकते हैं। अब बात आती है कि भाई इससे हम पैसा कैसे कमाएं, कि ये कोर्स जो है money making course है तो कैसे है। तो देखिए, आप कहीं भी अप्लाई करें, प्राइवेट सेक्टर की पहले बात कर लेते हैं। तो प्राइवेट सेक्टर में अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपको 10 से 15 हज़ार रुपये सैलरी पर मंथ मिल जाएगी। हो सकता है कहीं 7-8 हज़ार भी मिलती हो, तो वो बार्गेनिंग के ऊपर होता है। लेकिन जैसे जैसे एक्सपीरियंस होगा प्राइवेट क्षेत्र में, बड़े अगर आपके पास इंस्टीट्यूट है मेडिकल के तो उनमें अच्छी सैलरी मिलती है, बाकी सारी सुविधाएं भी मिलती हैं और होल लाइफ आप अपना जॉब वहाँ कर सकते हैं। अब कुछ ऐसे सेंटर जो छोटे होते हैं या डायग्नोस्टिक लैब होती है, तो लैब का आकार क्लेवर किस तरीके का है, उसमें बिजनेस किस तरीके का है, उस पर सैलरी डिपेंड करती है। तो वही सात आठ हज़ार से लेकर पंद्रह बीस हज़ार तक आपको जो यह है सैलरी मिल जाती है। गवर्नमेंट सेक्टर की बात करें तो वहाँ अलग अलग स्टेट की गवर्नमेंट में, यूपी में, एमपी में, दिल्ली में, राजस्थान में, हरियाणा में, अलग अलग गवर्नमेंट में अलग अलग सैलरी पे स्केल या वेतन आयोग लगे हुए हैं। तो रेडियोग्राफर का या रेडियोलॉजिस्ट का जो भी पे स्केल है वो आपको मिलेगा। पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये सैलरी इसमें बड़े आराम से मिल जाती है गवर्नमेंट सेक्टर में। अब अगर लैब आपने खोला, खुद का डायग्नोस्टिक सेंटर आपने खोला, तो लाखों रुपए से कम आपकी इनकम नहीं होगी, ये मैं आपको क्लियर कर देता हूं। लेकिन इसके लिए आपको पैसा खर्च भी करना पड़ेगा, लगाना भी पड़ेगा। तो डायग्नोस्टिक सेंटर भी आप खोल सकते हैं अगर आप पैसे वाले हैं या आप संपन्न हैं तो। अब बात आती है कॉलेजेस की। अगर आप मान लीजिए पैरामेडिकल या मेडिकल कॉलेज में पढ़ाते हैं तो वहाँ दो तरीके से पेमेंट होता है आपको। एक तो होता है आपको मंथली पेमेंट। अच्छे कॉलेज जो हैं, बड़े कॉलेज जो हैं, स्टैब्लिश कॉलेज जो हैं, स्टैब्लिश इंस्टीट्यूट जो हैं, वो आपको मंथली पेमेंट करते हैं और आपको क्लासें लेनी होती है। लेकिन काफ़ी सारे कॉलेज, बड़े भी छोटे भी, जैसे कि फिलहाल मान लीजिए वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, कोरोना का टाइम चल रहा है, इस तरह के टाइम में या अमूमन डेज में सामान्य तौर पर भी पर क्लास पर पीरियड के हिसाब से पेमेंट होता है, जो कि तीन सौ से लेकर के पाँच सौ, छः सौ, हज़ार रुपये तक जाता है। आप चाहें तो पार्ट टाइम के रूप में भी कर सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब भी करें और पार्ट टाइम रूप किसी इंस्टीट्यूट में आप पढ़ा भी सकते हैं। तो इस तरीके से इससे आप पैसा भी कमा सकते हैं। तो अब ये था रेडियोलॉजी के बारे में कंप्लीट डिटेल। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया कि ये कोर्स कौन कर सकता है, किस तरीके से इससे पैसा कमाया जा सकता है और ये कोर्स money making course या फिर जॉब ओरिएंटेड कोर्स किस प्रकार से है। वीडियो पसंद आया तो लाइक और कमेंट जरूर कर देना। कमेंट में आप अपने सवाल पूछ सकते हैं या अपनी राय भी रख सकते हैं। शेयर करना दोस्तों में ताकि उनको भी आफ्टर 12th career option के बारे में पता चल जाए। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देंगे आप तो वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। ऐसे किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।